दोस्तों नमस्कार। भाई आप लोगों के बहुत सारे प्रश्न आ रहे थे। एक प्रश्न मैं कॉमनली देख रहा था और वो था मैस्टाइटिस के बारे में। और वो मैस्टाइटिस कौन सी? Subclinical mastitis. यानी आप लोगों ने निवेदन किया था कि सर subclinicalmastitis के बारे में कंप्लीट जानकारी दीजिए। देखिए मैस्टाइटिस यानी कि थनैला, यानी कि थन की बीमारी। थन में जब भी बीमारियां होती है ना, बहुत प्रकार की होती है। वो एक्यूट भी होती है, क्रोनिक भी होती है, और इन दोनों में ही वो सब क्लिनिकल और क्लिनिकल भी होती है। क्लिनिकल और सब क्लिनिकल, ये जो दोनों वर्ड है ना, इनको आपको समझना पड़ेगा। क्लिनिकल मैस्टाइटिस का मतलब होता है वो मैस्टाइटिस, वो थनैला जो आपको दिखने लग गया हो, यानी अपने लक्षण प्रकट करता है, तुरंत ही होते ही अपने लक्षण प्रकट करता है। जैसे कहीं सूजन आ जाना, थन में सूजन आ जाना, गादी में सूजन आ जाना, दूध में चिथड़े आ जाना, दूध में फर्क आ जाना, पानी आना, खून आना, या फिर जमा हुआ दूध आना। मतलब आपको तुरंत पता चल जाता है कि मेरी गाय भैंस को थनैला हो गया है। इसका मतलब ये थनैला था क्लिनिकल। लेकिन सबसे बड़ी चुनौती और सबसे ज़्यादा जो नुकसानदायक थनैला होता है वो होता है फ्रेंड सब क्लिनिकल थनैला, यानी subclinicalmastitis. अब इसको subclinicalmastitis का मतलब होता है जो बहुत ही कम दिखने वाला हो, या यूं कहें कि नहीं दिखने वाला हो। अब यार ये नहीं दिखने वाला थनैला क्या होता है? यानी थनैला हो गया है, मैस्टाइटिस हो गई है, लेकिन कोई भी लक्षण आपकी गाय भैंस में नजर नहीं आ रहा है। यानी दूध जो निकल रहा है वो फिलहाल सही निकल रहा है, लेकिन थोड़ा थोड़ा कम निकल रहा है। यानी दूध में बदलाव तो हो रहा है, लेकिन आपको पता ही नहीं चल रहा कि बदलाव हो रहा है क्या। आप अगर रोज गाय के थन को देख रहे हैं, भैंस के थन को देख रहे हैं, गाय के थन को देख रहे हैं, तो वहां क्या होगा, वो थन आपको एकदम से सही लगेगा। लेकिन अगर आप दो दिन से नोटिस कर रहे हैं एक बात, तो वो थन धीरे धीरे छोटा होता जा रहा है, एकदम से नहीं हो रहा, धीरे धीरे करके छोटा होता जा रहा है। यानी आपने अगर किसी भी गाय को तीन दिन पहले देखा, फिर तीन दिन बाद आप देखते हैं, तो दुधैया से आप कह सकते हैं यार ये थन छोटा कैसे हो रहा है, तो लगेगा अरे वाकई छोटा हो रहा है। यानी कि जो दिखती नहीं है वो जो मैस्टाइटिस होती है ना, वो मैस्टाइटिस होती है subclinicalmastitis. और डेयरी फार्मिंग के लिए सबसे बड़ी चुनौती है, क्योंकि पता चलता नहीं है समय पर, और पता नहीं चलने की वजह से जब तक पता चलता है बहुत ज़्यादा देर हो चुकी होती है, और वो थन जो है वो ऊपर चढ़ जाता है, दूध उसमें से चला जाता है, और एक बहुत बड़ी चुनौती हमारे सामने खड़ी हो जाती है। हालांकि ट्रीटमेंट होता है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आगे जानकारी भी दूंगा। तो देखिए अब इसकी पहचान कैसे करेंगे भाई, जब हो, हो रही है तो आपको पता तो चला नहीं, और हल्का सा डाउट जरूर हो जाता है। अगर कोई अनुभवी दुधैया है, दूध निकालने वाला अगर अनुभवी है ना, तो भाई वो तुरंत पता कर लेते हैं कि यार आखिर ये मामला क्या है, दूध कम कैसे हो रहा है, या इसमें से मुझे हल्का सा पतला दूध नजर आ रहा है। हालांकि इतना फर्क नहीं होगा, लेकिन अगर कोई एक्सपीरियंस्ड बंदे हैं तो वो जांच कर सकते हैं। और अगर मान लीजिए आप मिल्किंग मशीन से निकलवा रहे हैं तो उस कंडीशन में आपको कुछ भी पता ही नहीं चलेगा। तो वहाँ उसके लिए क्या किए जाते हैं, तीन प्रकार के टेस्ट होते हैं।
अगर आप तीनों में से कोई सा भी टेस्ट कर लेते हैं ना, तो भाई आराम से टेस्ट से आप आराम से पता कर सकते हैं। एक आती है टेस्ट स्ट्रिप, और टेस्ट स्ट्रिप जिसको बीटीबी बोलते हैं, यानी ब्लू थाइमोल स्ट्रिप जो आती है वो, तो जो थाइमोल वाली आती है, ये क्या होता है, ये नॉर्मल स्ट्रिप जो होती है हमारी पीएच स्ट्रिप वैसे ही होती है बीटीबी, और उससे दूध की ड्रॉप डालो और उसका कलर जो है वो चेंज हो जाता है। इसका कलर अगर चेंज हो जाए, यानी कि किस तरीके का होगा, नॉर्मली ये पीले कलर की होती है, लेकिन जो ही इसमें subclinicalmastitis होती है, इसका कलर जो है वो ग्रीन यानी कि हरा होने लग जाता है, और जब क्लिनिकल हो जाती है स्पष्ट, तो वहाँ पर बैंगनी सा हो जाता है। तो अगर इसका कलर हरा हो जाता है, इसका मतलब भाई subclinicalmastitis हो गई है। तो ये टेस्ट किया जा सकता है, ब्रोमो थाइमोल ब्लू जो जिसको बोलते हैं। अब अगर मान लीजिए दूसरा टेस्ट की बात करें तो वो होता है सीएमटी टेस्ट, यानी कैलिफोर्निया मैस्टाइटिस टेस्ट। ये जो सीएमटी किट है ना, ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाता है, और इस किट से क्या होता है, इसमें चार प्लेट्स आती है, और ये जो चार प्लेट्स है, इन प्लेट्स में दूध लिया जाता है, साथ में इसका जो लिक्विड है वो लिया जाता है, दोनों को हिलाया जाता है और तुरंत पता चल जाता है जिस क्वार्टर में subclinicalmastitis हुआ है उसका थन जमने लग जाता है, दूध जमने लग जाता है, जम जाता है इसके साथ, तो तुरंत पता चल जाता है। और तीसरा जो तरीका मैंने कई वीडियोस में भी आपको बताया, और वो है फ्रेंड, आप सर्फ एक्सल वाला फॉर्मूला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सर्फ एक्सल को पानी के साथ लिया और ले करके और आप इजीली उससे भी ये लिक्विड बना सकते हैं जो हमारे सीएमटी किट में होता है। उसी तरीके का लिक्विड बना करके वैसे ही चार कटोरियाँ लीजिए, वैसे ही उसमें डाल करके जांच कर लीजिए दूध की, तो तुरंत ही आपको पता चल जाएगा कि अरे यार ये इसको subclinicalmastitis हो गई है, यानी कि बिना लक्षण दिखाने वाला थनैला हो गया है। तो ऐसी अगर स्थिति कभी भी हो जाती है ना, तो होने के बाद देसी इलाज आप कर सकते हैं, होम्योपैथी ट्रीटमेंट आप कर सकते हैं, तो एलोपैथी ट्रीटमेंट भी आप कर सकते हैं। जो ही पता चलता है ना, कई बार क्या होता है कि कुछ भी पता नहीं चलता और हम सोचते हैं यार दूध कम कैसे हुआ, बहुत सारा कैल्शियम दिया जाता है, कैल्शियम के जेल पिलाए जाते हैं, कई चीज़ें दी जाती है, उसके बावजूद दूध नहीं बढ़ता। और वहाँ पर अगर एंटीबायोटिक लगवाया जाए, उपयुक्त एंटीबायोटिक इस्तेमाल करवाया जाए, तो उससे फिर दूध बढ़ने लग जाता है तुरंत ही। तो वो होता है subclinicalmastitis. अगर हम देसी चीज़ों की बात करें तो सुबह के समय आप हमेशा इस subclinicalmastitis का जो ही पता चलता है, सुबह के समय अगर कोई गाय भैंस गाभिन नहीं है, उसे 50 ग्राम काली जीरी, 15 ग्राम काली मिर्च, 200 ग्राम मिश्री और 100 ग्राम देसी घी, इन सब का मिक्सअप बना करके दे सकते हैं। अगर गाभिन है तो उस स्थिति में काली जीरी और काली मिर्च को कैंसिल कर दीजिए, बाकी मिश्री और घी उस स्थिति में भी लिया जा सकता है। ये जो मैंने मात्राएं बताई है ये एक दिन की है, आप 3 दिन तक लगातार इन्हें दिलवा सकते हैं। इसके अलावा शाम के समय की अगर हम बात करें तो नींबू 200 ग्राम नींबू और 200 ग्राम ही मिश्री, सॉरी मिश्री तो आपने सुबह ले ली, सरसों का तेल ले लीजिए, 100 एम एल सरसों का तेल। तो 100 एम एल सरसों का तेल और मिश्री, ये आपने नींबू जो लिए हैं वो लेने हैं 200 ग्राम, ये रहेंगे शाम के वक्त। तो ये शाम के वक्त दे दीजिए। अगर गाभिन है तो सरसों का तेल 50 एम एल कर दीजिए, बाकी नींबू कोई प्रॉब्लम नहीं करेंगे। ये अगर आप 3 से 5 दिन तक दिलवाते हैं तो भाई श्योरली फ़ायदा होगा। इसके अलावा मार्केट में कई प्रकार के मैस्टाइटिस के पाउडर आते हैं, जैसे मेमिडियम हो गया, एम एन एम हो गया, या फिर मस्टी किट हो गया। कोई सा भी ला करके 3 से 5 दिन की ये जो डोजेज अलग अलग कंपनी की अलग अलग होती है तो वो दिलवाई जा सकती है, वो भी इसमें बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। इसके अलावा इसमें जो इस्तेमाल करवाए जाते हैं वो आपको नज़दीकी पशु चिकित्सक की सलाह से लॉन्ग एक्टिंग एंटीबायोटिक इस्तेमाल करवाने हैं। लॉन्ग एक्टिंग एंटीबायोटिक में सबसे बेस्ट जो उदाहरण है वो है फ्रेंड एमसेप्ट। जी हाँ, एमसेप्ट का इस्तेमाल करवाया जाता है, 2.5 से 3 ग्राम आईवी लगाया जाता है और ये एक शॉट में subclinicalmastitis को ठीक कर देता है। लेकिन इसके साथ साथ जो सपोर्टिव थेरेपी होती है, जैसे मान लीजिए अंदरूनी कहीं दर्द वगैरह, हालांकि पता नहीं चलता, फिर भी मैग्लोडाइन का इस्तेमाल यहाँ करवाया जाता है 15 से 20 एम एल, तो साथ में बी कॉम्प्लेक्स का इस्तेमाल भी करवाया जाता है, तो सीपीएम यानी जीट का इस्तेमाल, ये सब पशु चिकित्सकों का विषय है, वो आपके पशु के लिए ट्रीट कर देंगे। तो subclinicalmastitis जब भी हुई है इस तरीके से आप पहचानिए और इस तरीके से आप उसका ट्रीटमेंट कीजिए। अगर होम्योपैथी की बात करूं तो भाई फाइटोलाका जो 200 पोटेंसी की आती है, 5 ड्रॉप सुबह 5 ड्रॉप शाम से लेकर के और 2-2 एम एल भी दी जा सकती है सुबह शाम। इसके अलावा इसके साथ में आती है कलकेरिया कार्ब, तो कलकेरिया कार्ब भी 200 पोटेंसी की ली जा सकती है और नॉर्मली 5-5 ड्रॉप से लेकर के 1-1 2-2 एम एल तक दिलवाई जा सकती है, वो आपके पशु चिकित्सक सेट कर लेंगे। तो इन दोनों होम्योपैथी का इस्तेमाल भी subclinicalmastitis में करवाया जा सकता है और अच्छा रिजल्ट लिया जा सकता है।